नमस्कार दोस्तों, जनपद शाहजहाँपुर और यहाँ पे आया हूँ नगर जलालाबाद और यहाँ पर विशेष आकर्षण और श्रद्धा और विश्वास से यहाँ पे जो मंदिर है बाबा परशुराम जी का, वहाँ पर मैं आप लोगों को लाया हूँ। दिखाऊंगा यहाँ का जो सिद्ध स्थान है, बाबा जी की जन्मस्थली है हमारे परशुराम जी की, उसको दिखाऊंगा। मंदिर में प्रवेश करते हुए यहाँ पर सामने मूर्ति है स्थापित बाबा परशुराम जी की, जिसको आप वीडियो के माध्यम से दर्शन कर सकते हैं। और ये जो है बाबा परशुराम जी का फरसा है, इसको भी आप देख सकते हैं कहाँ से मिला और कहाँ से ये उद्भव हुआ इसका, इसकी जानकारी मैं पंडित जी से भी लूँगा। नौ दुर्गा माता स्थापित हैं, बहुत ही अद्भुत शिवलिंग भी विराजित है और यहाँ पर भी आदिशक्ति भगवती माता विराजित हैं नवो। आप अपना परिचय दीजिए हमारे दर्शकों को।
सत्यदेव पांडे, महंत भगवान परशुराम जन्मभूमि।
यहाँ का जो कथानक है, जो बाबा जी की कहानी है, इनके बारे में आप कुछ बतावें।
ये भगवान परशुराम जी की जन्मभूमि है।
जी।
यहीं पर इनके पिताजी जमदग्नि का जन्म हुआ। नगर के पश्चिम में आज भी जमदग्नि नाम की झील बह रही है। वहीं पर माता रेणुका का भी मंदिर है। तो आप ये देखिए कि भगवान परशुराम जी के पिता जमदग्नि का भी जन्म यही है। इसके प्रमाण हैं हमारे यहाँ, शास्त्रोक्त प्रमाण हैं। ये उबरिया पड़ता है शाहजहाँपुर रोड पर, उबरिया खेड़ा। वहाँ इन्होंने अपने पिताजी को जो है, बुजुर्गों को, अपने पितरों को पिंडदान किया, अपने घोर कर्म से उबर गए। यहाँ नगर के यहाँ से लगभग तीन किलोमीटर पश्चिम की ओर एक गांव है कटका कटकिया। राम गंगा को इस पृथ्वी पर लाए। गंगा जी ने कह दिया था, ये धारा जो हमारी आप लेकर के आएंगे, ये आपके नाम से ही रामगंगा कहलाई जाएगी, क्योंकि भगवान परशुराम जी का नाम उसमें राम ही था।
राम ही इनका नाम था उस समय। जब परस दिया शंकर जी ने, तब ये परशुराम हुए। तो ये जो है नैनीताल रामनगर से होती हुई यही हमारे मंदिर के सामने से रामगंगा को लेकर भगवान परशुराम निकले। यहाँ तो थोड़ा ठहर गए तो तालाब बन गया है रामगंगा का। आज भी मार्ग बना हुआ है रामगंगा का, जो लगभग सात किलोमीटर यहाँ से रामगंगा पास ही में है। तो भगवान परशुराम जी की जन्मस्थली ये है और कर्मस्थली भी इनकी जो है सारे विश्व के अंदर है। सामने भगवान पर
हरि अनंत हरि कथा अनंता और कहाँ ही सुनहि बहुविधि सब संता। बहुत ही विस्तार पूर्वक कथानक है, इसका कोई अंत नहीं है। जहाँ तक महिमा गाई जाए भगवान परशुराम जी की, वो कम ही पड़ेगी। और मैं पंडित जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, चरण वंदन करता हूँ कि इन्होंने बाबा परशुराम की जो कहानी कथानक सुनाया है, ये हमारे सभी दर्शकों को जाएगा। मैं बार बार वंदन कर जी।
राजनीतिक बात यह है कि मुलायम सिंह की सरकार ने भगवान परशुराम जन्म दिवस पर अक्षय तृतीया को अवकाश घोषित किया गया था।
जी।
अपनी योगी सरकार ने पता नहीं उनको भगवान नहीं माना है जाने क्या है, महापुरुष ही माना उनको, और उनका अवकाश जो है जन्मतिथि पर अक्षय तृतीया को निरस्त कर दिया। ऐसा क्यों? रामायण सर्किट में रामायण के एक मुख्य पात्र भगवान परशुराम जी हैं। इनका भगवान विष्णु का छठा अवतार है और रामायण सर्किट में भगवान परशुराम जन्मभूमि और परशुराम जी को क्यों नहीं सम्मिलित किया गया? क्या कारण है इसका? भगवान परशुराम जन्मभूमि को रामायण सर्किट में शामिल करना चाहिए योगी सरकार को। और उसके अलावा जो है भगवान परशुराम जी की जन्मतिथि पर अक्षय तृतीया को अवकाश घोषित होना चाहिए जो उन्होंने निरस्त किया है। इससे गलत संदेश गया समाज के अंदर, ब्राह्मण वर्ग इनसे नाराज हो गया। विरोध किया है, संत समाज ने भी विरोध किया है, मैं स्वयं विरोध करता हूँ सिर्फ इस बात का।
जी। जी। जी।
वैसे तो भाजपा हमारे राष्ट्र के लिए जो है बहुत आवश्यक है, और यदि ये कुछ नहीं भी होता है तब भी हम भाजपा को ही सपोर्ट करेंगे सब तरीके से, क्योंकि आज हमारे राष्ट्र का प्रश्न हमारे सामने है, राष्ट्र उत्थान का प्रश्न हमारे सामने है। आंख बंद करके हम भाजपा को सपोर्ट करेंगे, परंतु योगी की इस नीति का हम विरोध करते हैं जिन्होंने अवकाश निरस्त कर दिया भगवान परशुराम जी की जन्मतिथि पर अक्षय तृतीया को, और रामायण सर्किट में भगवान परशुराम जन्मभूमि और परशुराम जी को क्यों नहीं सम्मिलित किया गया। दूसरी बात, एक विशेष पॉइंट ये है कि भगवान परशुराम की जन्मभूमि को परशुरामपुरी घोषित किया जाए। ये मुगल काल में हमारी गुलामी का प्रतीक जलालाबाद जलालुद्दीन के नाम से बना है। अन्य नगरों के, शहरों के, जनपदों के नाम परिवर्तित किए गए और हमारा करीब 35 साल से तो मैं संघर्ष कर रहा हूँ जन्मभूमि के लिए, परशुरामपुरी घोषित कराने के लिए, और सरकार नहीं सोच रही है। अरे अब न कर पाएगी तो फिर कब कर पाएगी, कौन कर पाएगा?
ये हमारा कहने का मतलब है, परशुराम जन्मभूमि को परशुरामपुरी घोषित किया जाए। इससे समाज के अंदर भाजपा का जनाधार बढ़ेगा, चारों वर्णों के लोग भाजपा को सपोर्ट करेंगे। यदि परशुरामपुरी घोषित न की गई, रामायण सर्किट में संलग्न न की गई जन्मभूमि भगवान परशुराम जी की और परशुराम जी को, तो इसके लिए एक आंदोलन करेंगे बहुत जबरदस्त, और भूख हड़ताल करेंगे, अनशन करेंगे, आमरण अनशन करेंगे। अब इसके लिए यदि प्राण भी चले जाते हैं तो मेरा परम सौभाग्य होगा। बोलो परशुराम भगवान की। अब आप इसको हाईलाइट कीजिए।
और यहाँ पर जो भक्त लोग आए हैं मैं उनसे भी रूबरू होता हूँ। आप अपना परिचय दीजिए।
राजकुमार अग्निहोत्री जलालाबाद यहीं का रहने वाला हूँ और वहीं पर रामताल रोड पर ही हमारा मकान और दुकान स्थित है।
जी। जी।
मैं किराने का काम करता हूँ।
जी।
मेरा नाम निखिल पाठक है, मैं यहीं का रहता हूँ, मैं रहने वाला हूँ, मोहल्ला खेड़ा परशुरामपुरी।
जी।
और यहाँ पे जो सैकड़ों लोगों की आस्था का प्रतीक है परशुराम मंदिर को जन्मस्थली घोषित किया जाना चाहिए और ये जो है यहाँ पे सभी लोगों की आस्था का प्रतीक है।
जी। परिचय दीजिए।
मेरा नाम अमित कक्कड़ है।
जी।
मैं सहारनपुर जिला सहारनपुर से हूँ उत्तर प्रदेश से।
जी। जी।
मैं पहली बार आया हूँ परशुराम मंदिर में जो आस्था नहीं काफ़ी शांति है।
जी। कैसा लगा यहाँ पर आकर के आपको? जी।
मतलब अद्भुत है कि कोई चीज़ अवतरित होनी ज़मीन से और।
जी जी।
बोलो परशुराम भगवान की।